So good morning and welcome back. भाई नहा धो के रेडी ऑल सेट। छः बजे सात बजे तक का सोचा था कि निकल जाएंगे और एग्जैक्ट सात बजे अपन रेडी हैं एकदम, सामान वामान रख लिया है। अब यहाँ से निकलेंगे सरचू के लिए। ये सामने भाई पहाड़ दिखने शुरू हो गए हैं थोड़े थोड़े, और साइड का ही आज अपन ने हटा दिया है ताकि बढ़िया नज़ारों का आनंद ले सकें दोनों तरफ से। धूप तो लग रही है, थोड़ी देर की बात है, उसके बाद तो धूप से भी कोई दिक्कत नहीं होगी, धूप बढ़िया लगेगी उसके बाद तो बहुत ही बढ़िया नज़ारे। ये भाई वो वाला पार्ट आ गया जहाँ लास्ट टाइम जब हम आए थे मार्च में, तीन तीन तारीख को, चार को चार को आए थे यहाँ पे, तो चार मार्च को, तो यहाँ पे जाम लगा हुआ था भाई, फुल जाम एकदम। खैर यहाँ पे ना एक एक घंटे के लिए बंद होता है कंस्ट्रक्शन के लिए, दस से ग्यारह, डेढ़ से ढाई और एक और टाइम था, तीन टाइम थे एक एक घंटे के लिए।
तीन से चार पैंतालीस।
हाँ, तीन पैंतालीस से चार पैंतालीस। तो ये तीन घंटे के लिए दिन में ये काम करने के लिए बंद करते हैं रोड को दोनों तरफ से। खैर हम तो सुबह सुबह निकल गए भाई, काम तो तगड़े ही लेवल पे चल रहा है भाई। पौने आठ बजे हम लोग रुक गए हैं नाश्ता करने के लिए। कल पूरे दिन में एक ही मील ली थी, बैठे तो थे हम लोग शाम को चाय पकौड़े खाने के लिए, लेकिन वहाँ पे उन्होंने बोला पकौड़ों में पंद्रह बीस मिनट लगेंगे, तो फिर हमने कहा थाली दे दो भाई, थाली मिल जाए। तो उन्होंने छः बजे हमारे को थाली दे दी। उसके बाद ना तो डिनर के रहे ना कहीं के रहे, फिर इसीलिए अभी भूख लग गई भाई बहुत तेज़, तो फटाफट जो भी मिल रहा है खा के फिर निकलेंगे आगे। तो भाई आ गए अपना तंदूरी पराठा, मक्खन और दही, नाश्ता करते हैं भाई, बढ़िया तेज़ भूख लग रही है। ये जो सामने दिख रहा है ना भाई, ये वाला ये वाला जो हिस्सा दिख रहा है, ये वाला, ये ऐसा लग रहा है कि जैसे कोई पूरे पहाड़ का हिस्सा टूट के आया हुआ, लैंडस्लाइड हुई है रिसेंटली कोई। इन पहाड़ों में न जाने क्या है भाई, बार बार खींच लाते हैं। तो भाई पंचर निकलवाया, आधा घंटा उसमें लग गया, नाश्ता किया एक घंटे के करीब उसमें लग गया, मतलब एक डेढ़ घंटा लग गया यहीं पे। सवा नौ बज गए हैं अभी हम मंडी, जस्ट मंडी ही क्रॉस किया, ज़्यादा कुछ कर नहीं पाए हैं अभी, तो मंजिल बहुत दूर है। खैर हमें कौन सी ट्रेन पकड़नी है, नज़ारों का आनंद लेते हुए चलना है। पर मैंने एक बात बताओ, जैसे तुम्हारा यही सूट रहता है हमारे हर टूर में, तुम्हारे पास क्या कपड़े लत्तों की कमी हो रही है?
यस, ये बहुत कंफर्टेबल है, ये बहुत कंफर्टेबल है जी। सोरा जयपुर से।
ओहो, जिसोरा की पेड प्रमोशन हो गई है भाई, जिसोरा वालों से पैसे लेने पड़ेंगे कि तुम्हारी प्रमोशन चल रही है भाई। ऐसा लग रहा है कि इस टनल का प्रोग्रेस देखने ना, काम के क्या प्रोग्रेस चल रही है, हम बार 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 इस रोड पे आ जाते हैं। और अभी तो सब काम चल ही रहा है भाई, आगे बाइकर भाई लोग जा रहे हैं शायद दो तीन, अभी देखते हैं। नहीं ये तो लोकल बाइक्स ही है भाई। इन नज़ारों में कुछ तो बात है, कुछ तो चुंबक है, चुंबकीय शक्ति है जो बार बार खींच लाती है। और सामने थोड़े थोड़े बर्फ के पहाड़ भी दिखने शुरू हो गए, हल्के हल्के, ऊपर की सिर्फ चोटी चोटी दिखाई दे रही है। और ये ग्रीन वाले पहाड़ तो शुरू हो ही गए, ये देखो राइट साइड में।
वाह भाई वाह, अद्भुत अद्भुत, बहुत ही बढ़िया। टेम्परेचर आ गया भाई बाईस तेईस डिग्री और हमने ए सी बंद करके शीशे खोल लिए हैं। पहाड़ों के नज़दीक आ गए हैं बिल्कुल, ये बिल्कुल पहाड़ आ गए हमारे पास में, मतलब पहाड़ हमारे पास नहीं है, हम पहाड़ों के पास आ गए हैं। आ गए भाई, बर्फ के पहाड़ आ गए नज़दीक। वाह भाई वाह, मज़ा आ गया। ये देखो फुल व्यू आ गया है। अब हम पहुंच गए हैं, मतलब मनाली क्रॉस कर लिया है, अब रोहतांग अटल टनल की तरफ चल पड़े हम लोग। अटल टनल रह गए यहाँ से उन्नीस किलोमीटर और leh रह गया चार सौ तेईस। तो भाई अटल टनल ने फिर से स्वागत कर दिया हमारा, बट इस बार फुल ट्रैफिक है, टूरिस्ट लोग आए हुए हैं भाई खूब। पिछली बार जो वी I P movement था ना हमारे लिए सिर्फ हम ही चल रहे थे, इस बार वो नहीं है, सबके लिए खुली हुई है भाई। कहाँ गई भाई सारी बर्फ? अरे यार, नदी भी पिघल गई है, नदी पानी बन, मतलब नदी में जो पानी था वो पानी बन गया, बर्फ पिघल गई है। ये थोड़ी बहुत बर्फ पड़ी है, इससे क्या होगा भाई। नॉर्थ पोर्टल की तरफ निकलते ही पहले ऐसा लगता था कि जैसे जन्नत में आ गए, जन्नत मतलब स्विट्जरलैंड एकदम, चारों तरफ बर्फ ही बर्फ, बर्फ ही बर्फ, खत्म हो गई सारी बर्फ। राइट में रास्ता जा रहा है जो लोसर और काजा की तरफ जो जाता है वो वाला, और लेफ्ट में रास्ता जा रहा है सिस्सू, leh और कारगिल। तो अभी फिलहाल हम जा रहे हैं लेफ्ट की साइड, देखते हैं आज कहाँ ठहरेंगे। टूरिस्ट तो आए हुए हैं थोड़े बहुत, ठंडा मौसम है बस इतना ही है, बाकी तो स्नो तो थोड़ी थोड़ी परली तरफ रह गई है वो इधर जो थी। अगर आप लास्ट वीडियो देखोगे हमारे चार मार्च वाले, तो इस रोड पे कितनी स्नो थी और भाई क्या ही शानदार स्नोफॉल हो रहा था। वो नज़ारों का तो क्या ही बयां करें। तो भाई यहाँ हम पहुँचे हैं, ये देखो ये हमारा रेडर्स क्रू का स्टिकर। और वापस से आलियास होटल आए हैं एक बार रुकने आनंद जी के पास, उनसे कुछ इन्फॉर्मेशन लेनी थी और फिर निकलते हैं आगे, देखते हैं भाई कहाँ तक जा पाएंगे आज। तो अभी यहाँ पे पता किया, आनंद जी के फादर मिले थे, आनंद जी तो नहीं मिले, उनके फादर मिले थे, तो उनसे पता किया, वो तो कह रहे हैं शायद आज से खुल जाएगा शिंकुला वाला, बट एक पुलिस वाले से पता किया है जिन्होंने लास्ट टाइम हमारे को जाने दिया था ना, उनका नंबर सेव कर रखा था, उनसे पता किया है तो वो कह रहे हैं कि नहीं अभी नहीं खुला है। देखते हैं भाई क्या होगा, बाकी तो होगा वही जो मंजूर है खुदा होगा। और भाई दोस्ती के लिए तो क्या ही बोलूं बस। <laughs> आजकल तो गजब ही काम हो रखा है रिलेशंस का, मतलब कोई किसी के लिए कुछ नहीं करना चाहता ना, पता नहीं भाई क्या बोलूं, छोड़ो, जो करना है खुद ही करना है मैनेज, है ना। और अगर ऊपर वाले का साथ रहा और देखो किस्मत रही तो ले निकल जाएंगे, नहीं तो यहाँ जिस्पा वगैरह में कहीं पे भी टेंट लेके रूम लेके रुक जाएंगे, सोएंगे। स्नोफॉल होएगी भी तो क्या स्नोफॉल होएगी, धूप निकली है बहुत तेज, तो इसमें तो क्या स्नोफॉल होएगी। कल की प्रेडिक्शन है और Hundred percent prediction है, बट अगर वो पाँच मिनट दो मिनट स्नोफॉल हुई, सिर्फ उतनी सी हुई, तो उससे तो क्या होगा।
Hundred percent.
ठीक है, कोई बात नहीं, और कुछ नहीं तो भाई एक सबक तो मिल ही गया है ना, कि अपना प्लान जो घर से बना के चले थे उसी पे स्टिक रहते, काजा के लिए निकले थे, आराम से शिमला की तरफ से काजा जाते, कोई परमिशन नहीं, कोई झंझट नहीं, किसी के अप्रोच लगाने की जरूरत नहीं, मस्ती करते फुल। लेकिन ठीक है, हमें लगा कि एक ट्राई करना चाहिए इधर। पूरी रोड के ऊपर ना आने में ना जाने में सिर्फ लोकल एक दो गाड़ियां दिख रही हैं, बाकी कोई भी नहीं है। टूरिस्ट के नाम पे तो एक भी गाड़ी नहीं दिखी भाई अभी तक। ये एक आई है कहाँ की, ये दिल्ली नंबर की एक गाड़ी दिखी है, वापस जा रहे हैं। पता नहीं भाई धक्के खाने जा रहे हैं, आगे कुछ मिलेगा आज और कुछ नहीं तो मीनू रुक जाएंगे, जिस पर रुक जाएंगे। देखते हैं भाई लोगों क्या रहेगा, शाम तक पता चल जाएगा। और हम फिर से पहुंच गए हैं तांडी ब्रिज एक बार और। यहीं पे राघव ने गोप्रो रख के वो बनाया था ना, शॉट लिया था। तो भाई leh से पहले लास्ट पेट्रोल पंप है, हम राजस्थान से सिर्फ यहाँ पे डीजल भराने आए हैं, आगे रास्ते बंद मिले तो वापस चले जाएंगे। leh से पहले, इससे पहले जो एक था पेट्रोल पंप, अब ये लास्ट हो गया है, इसके बाद शायद सीधा leh में ही है। भाई पिन ड्रॉप साइलेंस है, बिल्कुल सुन सन्नाट, कुछ भी नहीं। ये हमारी बीवी और ये हमारी गाड़ी। ये भाई Darcha ब्रिज मनाली सरचू रोड पे तीन सौ साठ मीटर का है, लॉन्गेस्ट ब्रिज है इस रोड के लिए। नया बना है शायद, अभी पिछली बार भी आए थे तब भी था खैर। और भाई माहौल तो बहुत बढ़िया है, बस भगवान आगे जाने में हेल्प कर दे। तो भाई इस पॉइंट तक हम लोग आ गए हैं डारचा में, और यहाँ से आगे जाना फिलहाल अलाउड नहीं है, वापस ले रहे हैं। जय श्री राम। हमारे इस वाले टूर ने भाई ये साबित कर दिया कि हम लोग सिर्फ हाईवेज पे आके गाड़ी चला के हज़ार बारह सौ पंद्रह सौ दो हज़ार किलोमीटर आके भी बिना कुछ के भी इंजॉय कर लेते हैं। क्यों विनो?
Yes.
Because हम साथ साथ हैं, इसीलिए हम इंजॉय कर लेते हैं।
Yes.
तो भाई आप जाएंगे मनाली की तरफ जा रहे हैं, अब देखते हैं रास्ते में कोई भी अगर अच्छा रिवर साइड कैंप मिला तो वहाँ पे रुकेंगे, आज की शाम बढ़िया एंजॉय करेंगे, कल का कल देखेंगे। इन बर्फ के पहाड़ों को बाय बाय करने का टाइम आ गया भाई। अब हम यहाँ से निकल जाएंगे इन वादियों से। ये थोड़े थोड़े जो बर्फ दिखाई दे रही है ना बहुत दूर, और जब हम लास्ट टाइम आए थे इन सारी सड़कों पे बर्फ पड़ी थी भाई, सारी सड़कों पे, और अब बिल्कुल बर्फ नहीं है, कोई नामो निशान नहीं है। जबरदस्त गर्मी हो रही है भाई, ए सी चला रखा है देख लो।
तो भाई लाहौल ने हमारा धन्यवाद कर दिया पधारने के लिए, कि लाहौल में पधारने के लिए धन्यवाद। पधारे तो सही <laughs> लेकिन कोई बात नहीं, इस बार मनाली सही। भाई बी आर ओ ने दीवारें बना रखी हैं बड़ी बड़ी, जस्ट अटल टनल से पहले। अटल टनल पहुंच गए हैं वापस। सीधा जा रहा है रास्ता कोकसर काजा की तरफ जो जाता है, और राइट में चले जाएंगे मनाली के लिए। सीधा काजा वाला भी शायद नहीं खुला हुआ, अब ट्राई नहीं करेंगे भाई, मनाली के लिए ही मुड़ जाते हैं। भाई ये सोलंग में तो जबरदस्त भीड़ है टूरिस्ट की, खूब टूरिस्ट आए हुए हैं। ये देखो कुछ लोग तो सिर्फ सवारी करने ही आए हुए हैं इसकी, खच्चर की। बाकी खूब टैक्सियां ही टैक्सियां हैं। भाई हमारे लिए पहाड़ों पे आना मतलब पहाड़ों पे बर्फ होनी चाहिए, तो पहाड़ों पे आना है। वैसे तो क्या पहाड़ों पे आना, सूखे सूखे पहाड़ तो बहुत बार देख लिया। क्यों नो क्या हूँ
हम्म। बर्फ।
पहाड़ मतलब बर्फ, स्नोफॉल, यही है हमारे लिए।
बर्फ। कोई बात नहीं, पर अपन हाईवेज का भी मजा लेते हैं।
हाँ हाईवे तो खैर हम हमेशा ही लेते हैं। भाई आज का हमारा अकोमोडेशन रहेगा ये वाला तंबू। इन्होंने तो पहले जगह घेर लिया, खोल दिया मैंने अंदर से। चलो अभी दिखाते हैं भाई टेंट। और इस बार हमारे साथ सबसे मेजर कमाल की बात क्या हो रही है कि हमारे को एक्स्ट्रा बेडिंग पहले से ही मिल रही है, जबकि इस बार हम दोनों ही हैं, राघव नहीं है, तो इसलिए। और जब हमें चाहिए होती तभी एक्स्ट्रा बेडिंग कभी भी नहीं मिलती। ये जा रहा है भाई सामने हाईवे, ये जा रहा है ना, ये ये हाईवे, ये नदी बह रही है, ये मीनू बैठी है, ये हमारी गाड़ी, और सामने वो वाले जो है ना, वो वाले, वो हमारे कैंप्स। अभी भाई इस कैंप में ना कुछ बच्चे रुके हुए थे स्कूल कॉलेज के, और उन्होंने क्या हाल मचा रखा भाई, cold drink, chips, burger, pizza, भाई साहब आतंक मचा के गए हुए हैं, आतंक। भाई माहौल बना रखा है इन्होंने पूरा, ये देखो, मतलब गेस्ट चले गए हैं, मतलब गेस्ट तो सिर्फ अभी हम ही लोग हैं पूरे कैंप में, लेकिन भाई अगले ने बॉन फायर की भी तैयारी कर रखी है। देखो ये बॉन फायर की भी तैयारी है पूरी, और डीजे तो ये बजी रहा है शानदार। ये है भाई कैंप हाईलैंडर हाइट्स, बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया, मजा आ गया। तो भाई माहौल बन गया है, माहौल मतलब इतना बढ़िया बन गया कि यहाँ का जो स्टाफ है ना वो भी इंजॉय कर रहा है, और जो यहाँ के लोग हैं ना वो भी इंजॉय कर रहे हैं, मतलब जो गेस्ट हैं वो भी इंजॉय कर रहे हैं। तो भाई यही चाहिए था। फिलहाल दो दिन से हल्का सा दिमाग डिस्टर्ब था, डिस्टर्ब मतलब जो leh के लिए हमारा प्रोग्राम था वो डिस्टर्ब हो गया था, इसलिए मूड खराब था, लेकिन आज मूड बहुत अच्छा हो गया। तो भाई देखते हैं कल सुबह निकलेंगे यहाँ से जयपुर के लिए, और व्लॉग को यहीं पे करते हैं एंड। मिलते हैं आपको किसी अगले व्लॉग में, टिल then good bye.